नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. वृश्चिक राशि फल सितंबर 12 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक का वक्त आपके लिए कैसा रहेगा, वो कौन सी तारीख है जिस दिन शुभ कार्य करना आपके लिए उत्तम रहेगा, यानी कार्य पूर्ण होने की संभावना बढ़ेगी, और वो कौन से दिन है जिस दिन कोई भी कार्य करने से बचना चाहिए। तमाम बातें जारी हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो वृश्चिक राशि वालों, ये जो वक्त है आपके लिए, ये एकदम से भाग्योदय या फिर कह सकते हैं कि भाग्य का साथ देने वाला होगा। और कैसे, ये तो हम जानेंगे, तमाम ग्रहों की बातें भी करेंगे। और शनिदेव चल रहे हैं अभी वक्री, और इस समय सूर्य 16 सितंबर को राशि परिवर्तन करेंगे, सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। और साथ ही शुक्र जो हैं वो कन्या राशि में नीच अवस्था से निकलकर वो तुला राशि में अपने घर आएंगे। तब यहाँ पर चीज़ें बढ़िया होंगी, क्योंकि आपके राशि के स्वामी मंगल इस समय अष्टम में है और वास्तव में ये परिवर्तन का भी स्थान है। देवगुरु बृहस्पति के नक्षत्र पर भी अधीन है। अब ऐसे में भाग्य का साथ मिलेगा, स्वयं के प्रयास से किस्मत का साथ मिलेगा और दूसरा उन्नति के रास्ते खुलेंगे। बुध एक ऐसे ग्रह हैं आपके जीवन में, यह आपको आपकी इनकम के मालिक हैं और वो अभी आपके अपने मित्र के साथ मित्र की राशि में है और ऐसे में सूर्य बुध का बुधादित्य राजयोग बना हुआ है, जो कि आपके करियर में ऊंचाइयां दे रहा है 16 सितंबर तक। तो यहाँ पर से चीज़ें तो स्थिर है, लेकिन दूसरी तरफ सूर्य का आपके दसम भाव पर यानी कि दसवें ही बैठे हैं। माना जाए यहाँ पर देखिए, आप ये समझ सकते हैं कि सूर्य दसम भाव में है, करियर के लिए बहुत अच्छा है, खासकर जो लोग सरकारी नौकरी की प्रयास कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बढ़िया है। जो लोग नौकरी करते हैं, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा, आपका प्रमोशन हो सकता है, आपका नाम, शोहरत, दौलत सब बढ़ेगा। और 16 सितंबर तक सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको इसका फल मिलेगा। तो भगवान सूर्य का ये गोचर वृश्चिक राशि वालों के लिए बहुत अच्छा वक्त लेकर आया है। और शनिदेव की अगर हम बात करें तो वक्री अवस्था में है, तो यहाँ पर देखिए पूरे सितंबर के महीने में वक्री अवस्था में रहेंगे और ऐसे में आपके लिए शनिदेव 15 नवंबर को फिर से मार्गी होंगे, लेकिन आपके ऊपर शनिदेव की ढैया भी चल रही है, पर फिर भी यहाँ पर जब वो वक्री अवस्था में है तो ढैया से आपको मुक्ति मिल चुकी है, यानी ढैया का जो निगेटिव प्रभाव है वो अभी नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर शनिदेव चतुर्थ स्थान पर वक्री, अब इनकी जो दृष्टि है वो सीधे करियर के भाव पर है, कार्य क्षेत्र पर है। सूर्य और बुध तीनों ग्रह का प्रभाव आ रहा है, शनि भी अपना करियर पर डाल रहे हैं अपना दृष्टि। तो ऐसे में क्या होगा ना, आपके भाग्य, भाग्योदय कह सकते हैं। और दूसरा, शनिदेव तीसरे घर का भी यहाँ पर योग आपको देंगे, तो ऐसे में कोई नया एग्रीमेंट हो सकता है, नौकरी को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर काम कोई अटका था वो बन सकता है, यात्रा वगैरह के इसमें योग बनेंगे, पराक्रम बढ़ेगा, साहस बढ़ेगा, अपने बलबूते आप एकदम से तरक्की करेंगे, शीर्ष मुकाम तक पहुंचेंगे। और तीन तीन ग्रहों का शुभ फल है, इसलिए महत्वपूर्ण है ये। शुक्र का भी यहाँ बहुत खूबसूरत संयोग है, क्योंकि 18 सितंबर को जब शुक्र मूल त्रिकोण राशि में प्रवेश करेंगे तो यहाँ पर आपके जीवन में शुक्र जो है ना इनकम को बढ़ाएंगे। 18 तारीख 18 सितंबर के बाद शुक्र जब आपके बारहवें भाव में आएंगे तो कोई बड़ा निवेश करना है, पैसा लगाना है, ये समय ठीक है। और विदेश से धन आएगा, विदेशी जमीन से लाभ होगा। हाँ, ध्यान योगा जरूर कीजिएगा। इस समय शुक्र का संबंध चूंकि सौंदर्य से है और बारहवां घर जो है वो विदेश से भी संबंध रखता है, तो ऐसे में यहाँ पर विदेश से लाभ होना दिख रहा है। जीवन में बदलाव होगा। शुक्र जहाँ रहते हैं वहाँ खूबसूरती बढ़ाते हैं, तो इस समय आपकी लाइफ में कोई खूबसूरत घटना होगी। सूर्य बुध के साथ मंगल भी, शनिदेव भी यहीं पर अब मूल त्रिकोण राशि में है, तो क्या होगा ना कि आपके लिए आप कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सोच समझ कर कर सकते हैं, आपको लाभ होगा। और मार्केट संबंधी कार, शेयर मार्केट वगैरह से जुड़ना चाहते हैं तो भी बढ़िया है आपके लिए। लेकिन हम चूंकि जैसा कि आपको शुरुआत में ही बोले थे कि वो कौन सी तारीखें हैं जिस दिन कार्य करना आपके लिए शुभ रहेगा, तो देखिए वो तारीख होगी चौदह सितंबर और पंद्रह सितंबर, जब सूर्य बुध यहाँ पर बुधादित्य योग बनाकर चलेंगे। ये दो दिन ऐसे होंगे जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। लेकिन वो कौन से दिन है जिस दिन कोई भी कार्य करने से बचना चाहिए, तो वो तारीख होगा सोलह सितंबर, सत्रह सितंबर, चौबीस सितंबर और छब्बीस सितंबर। अगर बहुत ज़रूरी हो, बहुत मजबूरी हो, तब आप बड़ों की सलाह से हनुमान चालीसा का पाठ करके घर से निकलिए, कार्य कीजिए, तो सफल होने की संभावना बढ़ेगी। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे।